दोस्तों, the dynamic education में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो आइए हम फिजिक्स के कुछ क्वेश्चन, ये सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी जो प्रीवियस ईयर था आ, उसमें जो जितने भी क्वेश्चन पूछे हुए हैं उसको मैंने एक जगह समराइज किया है, जितने भी सेट में आया हुआ था, और आपके सामने लेकर आया हूँ और मैं उसको डिस्कस करता हूँ। तो यहाँ पे आपको ये जो नंबरिंग है ये थोड़ा सा फ्लक्चुएट कर सकता है, सफल हो सकता है, क्योंकि मैंने अलग अलग सेट से इसमें डाला है, तो हो सकता है नंबरिंग में, तो आप नंबर के हिसाब से नहीं चलिए, आप सिर्फ क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, और आप नोट डाउन करते जाइएगा। तो देखो मैं यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करता हूँ। The change in magnetic field in a coil is cause of induced electric current in it, name the underlining phenomena. मतलब ये कौन सा फेनोमेना है ये बताइए। ये देखो मैग्नेटिक फील्ड का ये क्वेश्चन है, ठीक है। सो इस फेनोमेना को क्या कहते हैं बच्चों? आपको पता है कि जब आप एक इलेक्ट्रिक कॉइल लेते हैं, ठीक है, और सॉरी इलेक्ट्रिक कॉइल नहीं, आप एक कॉइल लो, कंडक्टर लो, और इसके अंदर मैग्नेट को इंसर्ट करके जब हम मैग्नेट को पुश या पुल करते हैं तो इसमें क्या होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन चेंज होता है, इसके कारण इसमें करंट इंड्यूस्ड होता है। मैंने बता रखा है ये सब। तो इसी फेनोमेनन को हम क्या बोलते हैं, आप यहाँ से बस एक जवाब देंगे क्या कि answer underlining phenomenon is called electromagnetic induction, electromagnetic induction, okay, electromagnetic induction ये होता है। चलो बस ये वन लाइनर क्वेश्चन था, बस इतना ही आंसर आपको लिखना है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्या कि laws of reflection hold true for किसके लिए होता है। Laws of reflection hold true for कि कौन से, क्या ये प्लेन मिरर के लिए होता है सिर्फ, या कॉनकेव मिरर के लिए, या कॉन्वेक्स मिरर, या ऑल रिफ्लेक्टिंग सरफेस। तो मैंने पढ़ा बढ़ा रखा है कि जो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन होता है वो सभी रिफ्लेक्टिंग सरफेस के लिए वैलिड होता है, ऑल रिफ्लेक्टिंग सरफेस, वो चाहे कॉन्वेक्स हो या प्लेन हो या कॉनकेव हो, कोई सा भी हो, ठीक है। तो अब नेक्स्ट का आंसर तो बताओ क्या होगा। An object is kept within the within the focus of concave mirror. तो इसमें देखो रटने की चीज़ नहीं है, आपको मैंने बता रखा है छः केस, उसको विद इन the बोल रहा है, मतलब कि आपका जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ है, पोल और फोकस के बीच में, within within the focus. So इसको हम बोलेंगे क्या, सो, देखो ये कौन सा केस है, आप डायग्राम बना लिया करो। कॉनकेव मिरर बोला है ना, कॉनकेव मिरर का पहले कौन सा फिगर होगा, ये होगा, जो ये ये वाला पार्ट होगा ये नॉन रिफ्लेक्टिंग होगा और अंदर वाला ये रिफ्लेक्टिंग होगा। अब आप ये फोकस है और ये आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है, आपका फोकस और पोल के बीच में है, फोकस और पोल के बीच में है। तो आप जानते हो जब फोकस और पोल के बीच में होता है तो इसका इमेज किधर बनता है, इसका इमेज जो है वो बिहाइंड the mirror बनता है। अब बिहाइंड the mirror बनेगा तो कैसा बनेगा, बिहाइंड the mirror बनता है इरेक्ट, और इरेक्ट होगा तो ऑब्वियस सी बात है वर्चुअल भी होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है। फिर नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। At the time of the short circuit of the electric current in circuit. अब वैसे तो कोई शॉर्ट सर्किट का जो कॉन्सेप्ट है वो तो हटा ही दिया है वो आपके सिलेबस से, तो ये तो अभी पढ़ना है ही नहीं, बट इसका आंसर आप ये होगा इंक्रीजली हैवली, मतलब इंक्रीज बहुत ज़्यादा होता है करंट, यदि शॉर्ट सर्किट के टाइम पे करंट बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। फिर इसके और में क्या क्वेश्चन दिया है, two bulb two bulb two bulb Hundred watt and forty watt, okay, connected are in series. तो दो बल्ब है, दो रजिस्टर है, रजिस्टेंस है, इसको एक हंड्रेड what का है, दो इसमें इसका पावर दोनों का गिवन है, एक का हंड्रेड what है, एक का फोर्टी what power given है और सीरीज में कनेक्टेड है। The current through the hundred watt bulb in is one ampere, तो current through the forty watt bulb, कितना इजी क्वेश्चन है। आप ये कितना मतलब आपको सोच के देखिए कि क्या पूछा है, करंट पूछा है दोनों में। अब इसमें कंफ्यूज नहीं होना है बच्चों, आपको सीरीज का कौन से पता है ना, सीरीज में क्या होता है, सीरीज में होता है करंट सेम होता है, तो आपको पावर से कंफ्यूज नहीं खाना है कि पावर इसका ज़्यादा है और इसका कम है तो क्या होगा, इसमें करंट ज़्यादा होगा कि कम होगा। आपको इस पावर से गिवन जो है इससे कन्फ्यूजन के लिए दिया है दोनों का, दोनों में करंट सेम होगा, दोनों में करंट वन एम्पियर का ही होगा। इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सीरीज में करंट सेम होता है, दोनों सीरीज में कनेक्शन है, तो बस वोल्टेज इसका जो पावर है उस, हाँ पावर का फर्क किस पे पड़ेगा, पावर का फर्क पड़ेगा वोल्टेज पर, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस जो होगा ना वो एनर्जी कंज्यूम करने का जो पावर होगा ना वो अलग अलग होगा, तो मतलब वोल्टेज अलग होगा, लेकिन करंट तो दोनों में सेम जाएगा, क्योंकि दोनों में यदि यहाँ से दस कूलम चार्ज, मैंने देखो बता रखा है बार बार कि यहाँ से दस कूलम यहाँ से चार्ज यदि इसमें एंटर करेगा तो चार्ज तो इसमें भी आएगा, क्योंकि चार्ज को बीच में खा तो नहीं जाएगा, चार्ज का एनर्जी जरूर ये ले लेगा यहाँ पे, ठीक है, तो वोल्टेज में डिफरेंस होगा, करंट दोनों में सेम होगा। चलो ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है असर्शन एंड रीजन का, जो कि ये टॉपिक हटा दिया है आपके सिलेबस से, न्यूक्लियर फ्यूजन और ये तो हटा दिया है, सोर्स ऑफ एनर्जी हटा दिया है, तो अभी डिस्कस करने का कोई मतलब है नहीं, तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं इसका। ओके, तो इस क्वेश्चन का कोई मतलब यहाँ पे डिस्कस करने, क्योंकि आपके सिलेबस से हटा दिया है सोर्स ऑफ एनर्जी, तो ये असर्शन रीजन का क्वेश्चन हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। हम देखते हैं next question, what is that. अब देखो ये फोर्टी नंबर से इक्कीस नंबर आ गया है, तो ये नंबरिंग को आपको ध्यान नहीं रखना है, क्योंकि मैंने ऑल सेट से जो नंबर क्वेश्चन उठाए हैं तो वो डिफरेंट डिफरेंट नंबरिंग हो सकता है, आप इस बस क्वेश्चन पे ध्यान रखना है। Why why is Tyndall effect shown in colloidal particles, बताइए टिंडल इफेक्ट क्यों होता है कोलाइडल पार्टिकल में, और state the instance observing the Tyndall effect. अब इसको स्टेट कीजिए कहाँ पे ऑब्जर्व किया जाता है। तीन नंबर का है तो आपको एक्सप्लेन थोड़ा सा करना पड़ेगा, एक नंबर का नहीं है कि आप बस बता दोगे कि यहाँ पे टिंडल इफेक्ट में ऑल डायरेक्शन में स्कैटरिंग होता है, इसकी वजह से वो जब पार्टिकल पे ऑल डायरेक्शन में स्कैटरिंग होता है तो उसको हम टिंडल इफेक्ट बोल देते हैं, ठीक है। तो ये तो इसका रीजन हो जाएगा। उसके बाद स्टेट इंस्टेंट, तो इसको आपको फिर बताना पड़ेगा उसमें कि स्कैटरिंग क्या होती है, स्कैटरिंग को आपको डिफाइन करना पड़ेगा। ओके, वेवलेंथ क्या होती है, वेवलेंथ से आपको बताना पड़ेगा, वहाँ पर एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तीन नंबर का है तो अब इतना जो डिटेल में मैं यहाँ बताऊंगा नहीं, क्योंकि जो बच्चे पढ़ रखे हैं तो उनका आंसर यहाँ पे वो अपने आप जज कर लेंगे, और मैंने यूट्यूब पे पढ़ा रखा है तो आप उस वीडियो को प्लेलिस्ट में जाकर देख लेना साइंस के, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम differentiate glass slab and a glass prism, ठीक है, दोनों को डिफ्रेंशिएट करने बोल रहा है, तो दोनों को डिफ्रेंशिएट कर देंगे क्या। ग्लास स्लैब क्या होता है, ग्लास स्लैब तो एक होता है रेक्टेंगुलर शेप का होता है, ग्लास स्लैब क्या होता है, एक रेक्टेंगुलर शेप का होता है। और पूरा ग्लास प्रिज्म क्या होता है, तो ग्लास प्रिज्म आप जानते हो पांच फेस होता है, तो आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दोगे। और जो इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है, जैसे वहाँ पे आप बताओगे इसमें कि ग्लास स्लैब में जो जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है वो एक क्या होता है, एक रेक्टेंगल शेप का होता है, लेकिन यहाँ क्या होता है, ये एक ट्रायंगुलर शेप का होता है, ठीक है। ये कुछ एक पार्टिकुलर एंगल पे होता है, फ्लैट नहीं होता है। तो ये एक डिफरेंशियल। फिर बोल रहा है what happen when the narrow beam monochrome monochromatic light का मतलब क्या होता है। देखो आप यहाँ कंफ्यूजन कर देगा आपको, मोनोक्रोमेटिक आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। मोनोक्रोमेटिक लाइट का मतलब सीधा होता है कि सिंगल रे वाली जो लाइट होती है वो कहलाती है मोनोक्रोम मोनोक्रोमेटिक लाइट, ठीक है। और फिर पूछ रहा है white light pass through the second glass slab और ग्लास प्रिज्म। तो ये क्वेश्चन है, ये भी तीन नंबर का है, तो इसमें आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। सो ओके, तो देखो इसका आंसर क्या लिखोगे बच्चों, इसका आंसर हमें लिखना है कि जब आप ग्लास प्रिज्म को ग्लास स्लैब पे आप देखो ग्लास स्लैब पे तो कोई सा भी लाइट डालो वो उसमें दोनों में रिफ्रैक्शन होगा, चाहे मोनोक्रोमेटिक डालो या आप वाइट लाइट डालो, रिफ्रैक्शन तो होना ही होना है। तो इसमें तो रिफ्रैक्शन होगा ही होगा, इसमें डिस्पर्सन होने का कोई वो इफेक्ट नहीं है, मतलब इसमें सात कलर नहीं होगा डिस्पर्स होके। क्यों सात कलर नहीं होगा? क्योंकि कौन सा, इसमें ध्यान रखना, इसमें क्यों नहीं होता है, इसमें क्यों नहीं होता है, आप इसका रीज़न बताओ। चलो इसका रीज़न बता बताओ कि जब वाइट लाइट इसमें पास करते हैं तो ये क्यों नहीं हमें दिखता है ग्लास स्लैब में, ठीक है, और प्रिज्म में ही क्यों दिखता है। अब अब मैं आता हूँ नेक्स्ट पे, मोनोक्रोमेटिक। मोनोक्रोमेटिक लाइट का मतलब होता है जो एक जिसमें एक सिंगल कलर कंपोज्ड हो। यदि वाइट लाइट है या ओ सॉरी वाइट लाइट नहीं, रेड कलर या येलो कलर, तो ये सब एक जो कलर वाले होते हैं उसको मोनोक्रोमेटिक लाइट बोलते हैं। तो अब बताओ यदि मैं मोनोक्रोमेटिक लाइट वाले को प्रिज्म पे डालूंगा तो ये प्रिज्म पे यदि आप मोनोक्रोमेटिक लाइट डाल रहे हो तो क्या ये बाद में यहाँ पे सेवन कलर डिस्पर्स होगा क्या? नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे वाइट लाइट में तो कंपोज ऑफ सेवन कलर होता है, तो उसमें और उस सेवन कलर्स के क्या होता है, वेवलेंथ अलग अलग होते हैं, तो वेवलेंथ का मतलब उनकी वेलोसिटी अलग अलग होती है चलने की, तो वो यहाँ पे जाता है और यहाँ पे यहाँ तक तो एयर में सबका ट्रेवल ट्रेवलिंग सेम होता है, लेकिन जैसे ही ये इस ग्लास स्लैब पे पड़ता है रेक्टेंगल वो जो हमारा प्रिज्म है, और उसके बाद फिर यहाँ पे सबकी वेलोसिटी अलग अलग हो जाती है, इसके कारण वो अपने वेवलेंथ के कारण सात कलर में हमें दिखता है स्पेक्ट्रम पे। लेकिन एक जब आप सिंगल कलर ही उसमें डाल रहे हो तो उसको वो सेवन कलर में टूटेगा क्या? नहीं टूटेगा। तो इसका मतलब हम यहाँ लिखेंगे कि जब प्रिज्म में मोनोक्रोमेटिक लाइट डालते हैं तो वो सेवन कलर में डिस्प्ले उसमें ब्रेक नहीं होता है, और जब वाइट लाइट को प्रिज्म पे डालते हैं तो वो सेवन कलर में ब्रेक हो जाता है, ठीक है। तो आप देखो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन फिजिक्स से पूछे जाते हैं, आप ऐसा रट के आंसर नहीं दे सकते हैं फिजिक्स में, केमिस्ट्री या बायो नहीं है कि आप इसको रट के थोड़ा आंसर दे देंगे। ओके, तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों। ट्वेंटी टू नंबर क्या बोल रहा है कि draw a level diagram to show, draw a level diagram to show reddish brown reddish appearance of the sun rise and sunset. देखो ये आंसर बिल्कुल आप जिद दे सकते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आप क्या दोगे? देखो मैंने इसको अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है कि जो रेडिश अपीयरेंस होता है वो सनराइज और सनसेट के टाइम पे क्यों होता है, और जो आफ्टरनून होता है नून के टाइम पे वो ओवर रेडेड उस टाइम पे वाइट अपीयरेंस क्यों देता है। अब इसके यदि आप लॉजिक पूरा समझाओ तो मेरे को टाइम लगेगा इसमें, ठीक है। आप तो बस ये ध्यान रखना, मैं एक कॉन्सेप्ट बताता हूँ आपको कि जब जब ये आप मान लो कि अर्थ है और यहाँ पे ये मॉर्निंग का टाइम है, यहाँ पे सनराइज है और ये सनसेट है। तो जब होरिजन होरिजन आप जानते हो ना कि जो होरिजन लेवल होता है उस टाइम पे क्या होता है, मॉर्निंग के टाइम पे सन हमसे सबसे दूर होता है और सनराइज के टाइम पे भी होरिजन के, के पास में होता है, तो हमसे सबसे दूर होता है। तो दूर होने का मतलब क्या हुआ, दूर होने का मतलब ये हुआ बच्चों कि जो आपका विवगियोर वाला है ना, V I V G Y O R, ये वाली यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इफेक्ट दिखने का मिलेगा। कैसे, रेड का क्या होता है, वेवलेंथ बहुत ज़्यादा होता है, तो ये वेवलेंथ ज़्यादा होने से डिस्टेंस बहुत ज़्यादा दूर ट्रेवल करेगा। तो आप सोचो कि सुबह सुबह का टाइम क्या होगा, सुबह का टाइम डिस्टेंस बहुत दूर होता है हमारे सन से, तो इधर वाली जो जो लो वेवलेंथ वाली है ना, ये क्या हो जाती है, ज़्यादा दूर, मतलब बीच में ही कहीं पे ट्रैप हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, इसकी एनर्जी मर जाती है, यहाँ तक आ ही नहीं पाती है। तो सिर्फ आ कौन पाता है, या तो येलो, ऑरेंज और रेडिश, रेड वाले। और यही अपीयरेंस है, आपको बिल्कुल लाल नहीं दिखता है, आपको इन तीनों का मिक्सचर दिखता है सन हमारा, इसलिए हम इसको रेडिश बोलते हैं। तो ये हमें, और ये जो लॉन्गर वेवलेंथ है यही हमारे अर्थ तक आ पाते हैं, तो इसलिए हमें रेडिश दिखता है वो। और यही सेम फेनोमेनन सन सन सनसेट के टाइम पे होता है, तो इसलिए यही आ, कारण है। लेकिन what happen when sun is overheaded, तो ओवरहेड क्या होगा, जब अब देखो सन यहाँ था, ये चलकर दोपहर का टाइम हो गया, यहाँ तक आ गया, अब डिस्टेंस हो गया बहुत कम अर्थ से, ठीक है, अब डिस्टेंस बहुत कम हो गया, तो जो लो वेवलेंथ वाले हैं ना, लो वेवलेंथ वाले और जो हाई वेवलेंथ वाले, वो सब यहाँ पे क्या कर देगा, मिक्सचर कर देगा, सब क्या कर देगा, मिक्सिंग हो जाएगा, सबका स्कैटरिंग हो जाएगा, यहाँ पे सारे आ जाएंगे, मतलब ब्लू वाले भी और येलो वाले भी और ठीक है और वायलेट वाले भी, और सब मिलकर वापस से ही क्या कर देंगे, वो वाइट लाइट अपीयरेंस दे देंगे, ठीक है। वही सेम रीजन देखो ग्लास वाला, ग्लास प्रिज्म वाले भी मिल जाएगा। जब आप देखो, मैं ये बोल रहा हूँ कि ग्लास प्रिज्म में ही सेवन कलर क्यों दिखता है, नहीं ऐसा कुछ नहीं कि ग्लास प्रिज्म होगा तभी सेवन कलर होगा, डिस्प्लेस होगा। आप एक पानी में ग्लास लो, सॉरी एक ग्लास में पानी लो और आप उस पर वाइट लाइट जब डालते हो ना टॉर्च से, तो आपको नहीं दिखता है। क्यों नहीं दिखता? क्योंकि जब ये वाइट लाइट डालते हो ना तो इसमें से सारे जितने भी कलर निकलते हैं ना, यहाँ पे एक सिंगल रे नहीं जाती है। जब आप टॉर्च लगाते हो तो उसमें बहुत बीम ऑफ रे आता है, जिसको हम टेक्निकल टर्म में बीम ऑफ रे बोलते हैं, जिसमें नंबर ऑफ रे होते हैं। जब नंबर ऑफ रे होते हैं ना, तो ये वाली मान लो कि मैं अभी कंसिडर करता हूँ कि दस रे आए, तो ये टेन रे क्या करेंगे, ये ये इसका जो ब्लू होगा वो इसके साथ इसके वाले रेड के साथ मिक्सचर हो जाएगा, और ये मतलब ये सबके जो जितने भी रे हैं ना सब अपना सेवन कलर देगा, और वापस से ये सब कर देंगे मिक्सअप, और मिक्स करके वापस से ये वाइट लाइट ही अपीयरेंस देता है। लेकिन लेकिन जब आप ऐसा करो कि आपने एक ग्ला, ग्ला पानी लिया ग्लास में और ये यहाँ से रे डालो, एक सिंगल रे, और सिंगल रे कैसे बनाओगे, मान लो कि एक आप ऐसे लेना जो आप है ना फ्लिपकार्ट का कार्टून, उसमें लेना और उसमें एकदम सुई से छेद कर देना, बिल्कुल बारीक सा छेद करना, और अंदर आप बल्ब लगा के छोड़ देना और इसको एकदम बिल्कुल पैक कर देना। तो यहाँ से जो एक जो सुई से सुई की तरह छेद करोगे ना, यहाँ से निकलेगा एक सिंगल रे, और इस सिंगल रे को यदि आपने इस सिंगल और जब आप उस सिंगल रे को आप उस पे ग्लास पे भी डालोगे ना जिसमें पानी होगा, उसमें भी आपको सेवन कलर देखने को मिलेगा। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि सिर्फ प्रिज्म ही सेवन कलर दे, आपको ग्लास में पानी यदि है तो वो भी दे सकता है, ठीक है। बस कंडीशन क्या है कि एक सिंगल रे होना चाहिए, बस ये है, बीम ऑफ रे नहीं होना चाहिए। तो यही है यहाँ पे कि जो सनलाइट है वो क्या है, मतलब वो सारे कलर में बन के और वो वापस से वाइट अपीयरेंस दे देते हैं, इसलिए हमें सन के टाइम ओ जब नून के टाइम पे वहाँ पे हमें वाइट अपीयरेंस मिलता है। अब देखिए एक इलेक्ट्रिसिटी से we I graph है, तो बताइए we I graph दे रखा है आपको, we I graph क्या बताता है पहले तो ये बता दो। We I graph हमें बताता है करंट, क्या बताता है हमें, करंट, we I graph. लेकिन यहाँ पे क्या दिया है, हाँ करंट और we आई में ही दिया, ठीक है। और नाइक्रोम वायर के लिए गिवन है। What do you infer from this graph, क्या आप इससे क्या इंफॉर्मेशन ले लेकर मतलब बताना चाहते हो। And draw the circuit diagram such graph. तो चलो एक बार पहले आप खुद अटेम्प्ट करो, फिर मैं आपको बताता हूँ। देखो इसमें आपको इन्फॉर्मेशन क्या दे रखा है बच्चों, सीधा बात है कि ओम्स लॉ यहाँ पे फॉलो हो रहा है। ओम्स लॉ होता है V directly proportional R, V directly proportional I, और इसके जगह पे क्या आता है, एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट आता है जिसको हम आर बोलते हैं, रेजिस्टेंस I. अब यहाँ पे आर क्या होता है, आर होता है we upon आई, मतलब जो we I graph है वो हमें देता है रेजिस्टेंस, और मतलब स्लोप, स्लोप क्या देता है, यदि we I graph का स्लोप है, स्लोप में देखूँ तो ये हमारा स्लोप है, ठीक है, जो ये वी है और ये आई है, इन दोनों को डिवाइड करते हैं तो हमें रेजिस्टेंस मिलता है। अब मैं हर एक पॉइंट का जो ये आपको मार्क कर रखा है ना, यहाँ पे, यहाँ का रेजिस्टेंस, यहाँ का रेजिस्टेंस, यहाँ का, आप इसको मार्क कर देना ए बी सी डी और बताना कि हर हर एक पॉइंट पे क्या है, रेजिस्टेंस सेम है। और रेजिस्टेंस सेम होने का मतलब क्या है कि यहाँ ओम्स लॉ फॉलो हो रहा है। तो इस इन्फॉर्मेशन से हमें क्या पता चला, इस ग्राफ से, ग्राफ से पता चला कि रेजिस्टेंस कॉन्स्टेंट है, और रेजिस्टेंस कॉन्स्टेंट मतलब कि हमारा ओम्स लॉ यहाँ पे फॉलो हो रहा है, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ से मिल रहा है। फिर thirty twenty four number question देखो यहाँ क्या है कि write the mathematical expression of the Joule's law of heating. अब बताओ जूल्स लॉ को आपको एक्सप्लेन करना है। जूल्स लॉ क्या होता है जल्दी बताओ, मैंने पिछले क्लास में भी डिस्कस किया है, क्वेश्चन में भी डिस्कस किया है। और आपको यहाँ पे एक चीज़ और पूछा था कि ड्रॉ सर्किट डायग्राम, तो सर्किट डायग्राम इस ग्राफ के लिए सर्किट डायग्राम बनाना है, तो सर्किट डायग्राम बना देना। क्या बनाना, एक आप रेजिस्टेंस ले लेना और उसके रेजिस्टेंस को के जो रेजिस्टेंस है और हमारा वोल्ट मीटर उसको कैसे बताओगे, उसको बताना है पैरेलल में, ठीक है। ये वोल्ट मीटर पैरेलल में, ये ध्यान रखना है, गलती नहीं करना है, नहीं तो वो नंबर कट जाएगा, एक नंबर भी नहीं दिया जाएगा। और सीरीज में लगाना अमीटर को और एक सोर्स लगा देना, ये हो गया डायग्राम बस, ठीक है, ये बनाना था। इसका बात करते हैं राइट the mathematical expression. तो देखो रटने की चीज़ नहीं है, मैंने बता रखा है कि वोल्ट क्या होता है, डब्ल्यू अपॉन क्यू। क्या होता है बच्चों, W upon Q, work done per unit charge. और यहीं से यदि हम वर्क डन का देखें तो क्या होता है, we into Q, ठीक है, we into Q. और और क्यू के जगह हम देखें तो मैथमेटिकल, हम यहाँ सीधा बोला है मैथमेटिकल, आपको डेफिनेशन से काम नहीं चलेगा, मैथमेटिकल बताना पड़ेगा। तो अब क्यू क्या होता है बच्चा, क्यू होता है देखो आई होता है हमारा, आई होता है Q upon T, charge upon time को ही बोलते हैं करंट। तो यहाँ से Q का वैल्यू यदि मैं पुट करूँ यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, V into I T हो जाएगा, करंट इंटू T। तो ये हो गया W। ये वर्क डन क्या है, ये वर्क डन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ करंट की जब मैं बात करता हूँ, यहाँ वर्क डन क्या होता है, यहाँ वर्क डन होता है कि जो इलेक्ट्रॉन जो चार्ज लेकर आ रहा है ना, वो रेजिस्टेंस के साथ कितना फोर्स वहाँ पे लगाकर और हीट जनरेट कर रहा है, मतलब यही वर्क डन फाइनली किस में, हीट में मिलता है हमें वहाँ पे वर्क डन। तो मतलब ये वर्क डन जो है यही हीट है, तो इसका क्या हो जाएगा, H equal to V I T, ठीक है। ये है मैथमेटिकल। अब इसको और भी इसको फर्दर ब्रेक कर सकते हो आप। देखो मैं यहाँ से और बताता हूँ, इसके तीन फॉर्मूले, एच इक्वल टू होता है वी आई टी, ठीक है। अब ओम्स लॉ से यहाँ पे पुट कर सकते हो, क्या होता है, V equal to होता है I R, तो I R होता है, तो यहाँ पे पुट कर दो V equal to I R, तो दो आई आ जाएगा, तो ये हो जाएगा आई स्क्वायर आर टी, आपने पढ़ा होगा ये भी एक एक्सप्रेशन। यहाँ से आई का एक बार रख दो तो आई का पता हो जाएगा क्या, we upon are, तो we upon are रख दोगे तो क्या हो जाएगा, V square V square R T, ये हो जाएगा। ये तीन एक्सप्रेशन तीनों यूज होता है हीट निकालने में। कब, जब आपको वी और करंट और वोल्टेज दोनों पता हो तब ये फॉर्मूला लगा देना, और जब आपको करंट और रेजिस्टेंस पता हो तो ये फॉर्मूला लगा देना, और जब आपको वोल्टेज और रेजिस्टेंस पता हो तो ये फॉर्मूला लगा देना। ये तीनों आपको मैथमेटिकल एक्सप्रेशन में लिख कर आना होगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपको दिया है कि मैथमेटिकल एक्सप्रेशन बताना है जूल्स लॉ को, ठीक है। सो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर हम नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं और फिर हम ये इसी क्वेश्चंस को हम कंटिन्यू करेंगे। और ध्यान रखना ये जो अभी क्वेश्चन चल रहा है ये सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी का क्वेश्चन चल रहा है, जो सारे सेट में आए हुए थे, जितने जितना भी सी बी एस ई का सेट है ना उसमें जितने में आए हुए हैं वो ट्वेंटी ट्वेंटी का क्वेश्चन है। फिर इसी तरह से मैं ट्वेंटी नाइनटीन का लेके आऊँगा, ट्वेंटी नाइनटीन का, फिर एटीन का, तो इस तरह से मैं ईयर वाइज अब फिजिक्स का क्वेश्चन कराऊंगा और केमिस्ट्री का। So thank you for watching Dynamic Education. और यदि आपको यदि पढ़ाया हुआ मेरा समझ में आता है तो आपको क्या करना है, बच्चों के बीच में शेयर करना है। God bless you.